नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं वारेस से स्वागत आपका आज की बड़ियो ताजा खबरों में सभी खबरें सेलेक्टेड और काम की किरपे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राब कर लें तो जानी आज के ताजा अबडेट्स वहीं पहली वड़ी खबर द से फैलताई जा रहा है देश में पिछले 24 घंटे में 69,921 नई मामले सामने आये हैं वहीं 819 लोगों की जान चले गई जी हां ताजा आक्रों के मताबिक देश में कुल मरीजों की संख्या 36,92,166 हो गई इसमें 7,85,996 एक एक्टिव केस हैं वहीं 28,39,883 ठीक भी हुए हैं कुल 65,288 लोगों की मत हो गई संक्रमड के एक्टिव मामलों की संख्या की तुलना में स्वस्तुए लोगों की संख्या तीन गुना देखे जी हां आपको बता दें कि पहले देश में 29 अगस्त को रिकोर्ट 78,761 मामले दर्ज किये गए थे बढ़ते कोरोना मामलों को लेकर WHO ने चेताव निदी है विस्तो स्वास्ता संगठन ने कहा कि बिना नियंतर के सब कुछ खोलना आपको दावत देना होगा वहीं अंगली बड़ी ख़वर अमेरिका जल्द तयार कर सकता है वैक्सीन ट्रेंप ने कहा एस्टो जनेका का ट्रेल तीसरे फेज में पहुंचा ज यहां दोस्तों आपको बता दें कि ओक्सपोर्ट विस्त दाला के सूध गरता और फाइजर के साथ मिलकर वैक्सीन तयार कर रही एस्टो जनेका ने कहा कि फेज 3 के ट्रेल में अमेरिका में लगवक 30,000 वोलेंटरियों को सामिल किया गया है कंपनी के बयान के बाद अमेरिक दोस्तों आपको बता दें कि केंदी सड़क परिवान राजमार्ग मंतरी नितिन गटकरी मंगलवार को उत्तर प्रदेश में 43 करोड रुपे की परियोजनाओं का लोकारपण वर्चुल तरीके से करेंगे वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये लोकारपण का कारक्रम होगा वर्चुल कारकर में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी योगी आदितिनाथ भी मौजूद रहेंगे सड़क परिवान और राजमार्ग मंतरी जनरल वीके सिंग यूपी के उप मुख्यमंतरी केसब प्रसाद मौर इस कारकर में मौजूद रहेंगे वहें अगली बड़ी खबर वॉल इस्ट्रीट की नई रिपोर्ट पर राहूल गांधी वोले फेस्बुक की तुरंत जांच हो दोसियों को सजा दी जाए को भी हमारे देश के मामलों में हस्तचेप करने की अनुमती नहीं दी जा सकती जिया दोस्तों आपको बता दें कि दरसल अमेरिकी अक्वार वॉल इस्ट्रीज जनरल में एक ताजा रिपोर्ट में दावा किया गया जब चुनावों में कॉंग्रिस की हार हुई थी तो भार और कॉंग्रेस पार्टी की करारी हार हुई थी उस वक्त कंपनी की बड़ी अधिकारी ने आंतरिक कार्यले शंबाद में प्रधानमंत्री मोधी की जमकर तारिफ की थी रुपोर्ट के अनुशारी सदकारी ने कहा था कि पीम मोधी का सत्ता में आना 30 साल की कड़ी मेहनत का परड़ाम है कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने इसी रिपोर्ट को लेकर सरकार पर हमला किया है वहीं अगली बड़ी ख़वर टेलीकॉम कंपनियों को बड़ी रहत एजियर देंदारी चुकाने के लिए सुप्रिम कोट ने दिया 10 साल का समय जो यहां दोस्तों आपको बता दें कि एजियर भुकतान के लिए मांग रही कंपनियों को सुप्रिम कोट ने 10 साल दे दिये बता दें कि सरकार ने एक मुस्त भुकतान के टेलीकॉम सेक्टर पर बुरे असर को देखते हुए समय देने को सही समय बताया था वहीं अगली बड़ी ख़वर विमान सिवा इसस्तंबर से हो जाएंगी उड्यान मंत्रलै ने बढ़ाया सुल्क जियां दोस्तों आपको बता दें की देश भर में बिमान सिवा एक शीख एंगी हो जाएंगी उड्यान मंत्रलै ने नियूनतम 10 रुपे की बढ़ोतरी कर दी है इस सुल्क में बड़ोती से अभी यात्रियों का क्राय भी महंगा हो जाएगा जानकारी के मुद्धाग बड़ा हुआ सुल्क घरेलू और अंतराश्टी दोनों तरह के यात्रियों से वसूल आ जाएगा घरेलू यात्रियों का 1.500 रुपे की बज़े 160 रुपे चुकाना होगा वहीं अंतराश्टी यात्रियों को 4.85 डॉलर की बदले 5.2 डॉलर चुकाना होगा इस सुल्क में अलगला एयलाइन्स की गाइडलाइन्स और विमानों की संख्या आधी के आधार पर 2-3 रुपे का अंतर होगा उधान के लिए इंटिको के टिकट की ये फीस अभी तक 117 रुपे पढ़ती थी जो अब बढ़कर 119 रुपे हो जाएगी जी याँ दोस्तों आपको बता दें कि आई एसाफ PSF अतरिक्त सुल्क है जो यात्रियों के एवियेशन सिक्योर्टी सुरच्छा के एवज में वसुला जाता है ये सुल्क AI टिकेट्स में अलग से जोड़ा जाता है वहीं अगली बड़ी खबर आत्म निर्वर अभियान में पिनाका रॉकेट लॉंचर खरीदे की सरकार इतने करोड में किया समझोता जी याँ दोस्तों आपको बतादने की रच्छा मंतरा ने 6 अन्य रेजिमेंट के लिए 2580 करोड पे की लागत से पिनाका रॉकेट लॉंचर खरीदने को लेकर दो अग्रणी घरेलूर अच्छा कंपनियों के साथ समझोता किया है यह कदम मेकिन इंडिया पहल को बड़े पेमाने पर बढ़ावा देने के लिए उठाया गया है अधिकारियों ने बताये कि पिनाका रेजिमेंट को सेनने वालों की संचालन तयानियां बढ़ाने के लिए चीन और पाकिस्तान के साथ लगती भारती सीमा पर तैनात किया जाएगा वही अंगली बड़ी खवर मांसून सत्र में एलेसी पर जड़प साहित कई मुद्धों पर विपच्छ होगा हमलावर जी यां दोस्तों आपको बता दें कि कोरोना महामारी के भी 14 सितंबर से सुरू होने वाले संसद के मांसून सत्र को लेकर विपच्छने संकेत दिये दोस्तों आपको बता दें के को फांडर मार्क जकरवक को बचाड कर दुनिया के संपत्य अपड़कर 115.4 अरब डॉलर हो गई जबकि जुकरवक की संपत्ती 110.8 अरब डॉलर है सेरों के forward stock slipped के बाद टेसला के सेरों की कीमत लगातर बढ़ती चा रही है इस बज़े से एलन मस्क की संपत्ती बढ़ रही है वही मस्क की अलाबत जब वैसोप की पूरपत्नी मेकेंजी स्कॉर्ट दुनिया की सबसे अमीर महला बन गई है वही अंगली बड़ी खवर कॉंग्रेस के बिहार क्रांती संप्तिया विधान सवा छेतर से होगी पहले चरण में उत्तर बिहार के 20 जिलों से इस अभ्यान की सुरुवत की जा रही है इन वर्चूल सम्मेलनों के लिए खास पार्टी ने दिल्ली इसित पार्टी कार्याले और पटना में कॉंग्रेस के प्रदिस मुख्याले सदाकत आसरम में वारूम बनाए गए है इसके अलावा संबंदित विदानसवा चेतर में स्क्रीन लगा कर लोगों के जोड़ने की विवस्ता की जा रही है वही हर सम्मिलन में दिल्ली से दो राज़ी नेताओं के अलावा राजज और संबंदित जिले के प्रमुख नेताओं दोरा संब्ढ़न किया जाएगा जिल्ली नई भार्टिय कॉंग्रेस कमेटरी के दफ्तर में बिहार के लिए वारूम बनाया गया है राज इसतरी नेता सदाकत आसरम में बने बाहर वर्रूम से संभोधन देंगे इसके अलावा जिला और विदानसवा छेतर में स्क्रीन लगाए जा रहे हैं जिससे ये सारी सूचनाय मिलती रहेंगी वही अगली बड़ी खवर नई सिच्छा नीती 2020 में 28 कोर्स के साथ स्कॉलर्सिप और नोकरी की गारंटी जियां दोस्तों आपको बता दें कि केंद सरकार की मनसा है कि मेदावी नोजवानों को डॉक्टर इंजिनियर की तरह सिच्छक बनने के लिए आकरसित किया जाए इसके सरकार की मूली योजना यह कि काबिल चात्रों को अकरसित करने के लिए एक चार वर्षिय उतकर्ष्ट बीएद को सुरू किया जाएगा इसमें लेने वाले चात्र चात्राओं को मेरिट के आधार पर चात्रती प्रदान की जाएगी दूसरे कोर्स पूरा होने के बाद उन् बच्चों के बीच रॉल मॉडल के रूप में पीस किया जाएगा मकसद है कि सरकारी स्कूलों में अच्छे सिचकों की संख्या बड़े और उनकी गुडवक्ता पर सुधार हो इस योजना को ग्रामीर छेत्रों पर केंदित करने के साथ प्रथवासाली चात्रों को खास तो पर आज सोसल डिस्टेंसिंग का मज़ा कड़ाती हुई हजार अलों की भीर नजर आई वहीं कॉंग्रेस सरकार गिदाने और फिरसी बीजेपी की सरकार बनवाने के छे मां के लंबे अंतराल के बाद राजसवा सांसत जोती रादित सिंध्या ने आज अपने समर्थकों को बीजेपी की सदस्ता दिलाने के नाम पर बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों को अपनी तागत का हिसास करा दिया कॉंग्रेस ने कोरोना काल में भी भीर जमा करने का जमकर वरोध किया और ग्रफतारियां भी दी जियां दोस्तों सिंध्याब लगातर तीन दिन तक संभाग भ पुलियर पहुंचे हैं आज हजारों सिंध्य समर्थकों ने बीजेपी की सदस्ता लिए है वहीं बीजेपी में सामेन होने पर पहली बार उन्होंने अपनी मान में पहुँचकर सिंधिया कॉंग्रेस और पूर मोखिमंतरी कमलनात और दिगविजै सिंग के प्रते अक्रमत द सी एम थे एक बाहर से एक अंदर से इसका इसारा दिगविजा सिंग की तरफ जाता है वहीं मौसम अपडेट अगले 24 घंटों के दोरान दच्छनी पश्चिमी राजिस्तान गुजरात के कच्छ में उपर मैली पश्चिम बंगल सिक्यम आसम के कुछ हिस्सों में मेगाला दच में हलकी से मध्यम बारिस हो सकती है हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड पंजाब हरेना के बाके हिस्सों में दच्छनी पश्चिमी मध्य प्रदेश कॉंकर गोवार तर्टी कंणाटक के कुछ इस्थानों पर हलकी बारिस हो सकती है ये थी अब तक की बड़ी खबरें किरपे वीडियो को लाइक करें सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें जल्दी मिलते हैं बड़ी अप्डेट के साथ तब तक के लिए धन्यवाद